आप सभी को नमस्कार आज जिलेवार अध्यन के क्रम में हमने अभी तक जबलपुर संभाग के अंतरगत दो जीलों को देखा था आज हम देखने वाले हैं सीवनी जीलों के बारे में तो सियोनी जिले के बारे में क्या factual है क्या fact है जो हमें पता होना चाहिए जिले वाराध्यन के करम में उसके बारे में हम detail से जानने का प्रयास करेंगे और जो हमारा भागोलिक प्रदेश है या राजनैतिक प्रदेश है इन सब के बारे में आपको अलग से एक वीडियो मिलेगी और सब्ता में दो वीडियो की बात हुई है तो दो वीडियो आपको अलग अलग खंडों से मतलब मद्ध प्रदेश राज विशेश का जो विशेश तो आज आपको बताना है कि इस यहां है कि आप पहले भी करता है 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 कि उसकी सीमा रेखा कितने जीलों से लगती है रहते हैं तो उसका propulsion पहले स्इमनी जीले की बात करें चली जन संख्या है तोतल यहां की जन संख्या यहां पर रहते हैं यह आधिकारिक जनसंख्या के आकड़े से पता चला है छेत्फ़ल की बात करें तो चेत्फ़ल यहां का है 8,758 बर किलोमीटर अस्थापना इस राज बिशेष की अस्थापना की बात करें तो यह राज जो है बहुत ही पूराना है कहने का मतलब है इस राज की अस्थापना तब हुई थी जब मद परदेश नए राज की रूप में अस्थापित हुआ था एक नौमबर 1956 तो राज नि मेर्जिले की एक नॉव्मबर उनीस्तोछपन इसका नाम सीवनी पड़ा है इस लिए पड़ा है क्योंकि यहाँ परीक्ष्म स्योंना और स्पयाच लिक का नाम सियोंने पड़ा था दूसरी बात आती ही जो जिला है अस सेबन नेसनल हाइवे सेबन जो सात्वा उसके बीचों बीच से गुजरता है उसके बीच में इस्थित है अब बात करने हम लिंगानपात की जो आपको पता होना चाहिए क्योंकि एक अभी आपको अलग से वीडियो मिलेगी ओबराल मद्द परदेश में सबसे ज्यादा फाच्छरता कहां पर लिंगानपात स सबसे कम सबसे ज्यादा काएं वह अलग से समगर एक वीडियो मिलेगी तो अभी जिलेवारा दिन कर रहे हैं तो जिलेवार में जिले के बारे में पता होना चाहिए तो इसमें लिंगानपात है 982 और साच्छरता दर यहां पे है 72.2 प्रतिसत तो इस जिले में साच्छरता की बात करते हैं आप सब जानते हैं भारत सरकार लगातार परेटन योजनाओ के लिए प्रयास कर रही है हमारे जो केंद्रिय परेटन मंत्री है पहला तिंपडेल उनके द्वारा लगातार राज्यों से समनबेकर राज में परेटन के छेत्र को बढ़ावा दिया जा रहा है परेटन अस्थल बनाया जाए तो उसी तरह से देखा जाए तो परेटन का लगातार विकास हो रहा है तो किसी भी जिले जे समन्दित जो भी परेटन देया दर्सनी अस्थल होते हैं वो हमें पता होने चाहिए तो यहाँ पर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मा बैशनो देवी मंदिर सीला देही दूसरा आपको देखने को मिलेगा साई मंदिर नगजर और यह है मुहम्मद साह वली की मजार यह भी अक्सर पूछा जाता है यह मुहम्मद साह वली की मजार पूछा गया प्रशन ह और है कात्यानी सिद्धपीट, फिर है आदे गाउं का किला, इसके बाद आता है कातल बोडी जिसको बोलते हैं मात्रिधाम, तो कातल बोडी ये आपको पता होना चाहिए, कातल बोडी क्यों पता होना चाहिए, क्योंकि जो संकराचारे स्वरूपानंद सुरसती थे, उनके मा की जनम अस्थिली बोला जाता है कातल बोड़ी इसी को इसी लिए इसका नाम पड़ा मात्री धाम तो संक्राचार स्वरूपानंद सुरसती की मा की जनम अस्थिली कौन सी है कातल बोड़ी जिसको मात्री धाम बोलते हैं स्यूनी जिले के अंतरगत आता है यहीं पर आपको यह पी जानना है कि यहीं पर पढ़ता है दिधोरी और दिगोरी क्या है श्री गुरू रतने सवर्धाम दिधोरी यहां पर क्या है ऐस्फटिक सिलvity भी पाया जाता है मतलब अस्फटिक जो स्यूलिंग है वो कहां पे है दिघोरी में और दिघोरी क्या है गुरु रतने सुवरधाम जिसको बोलते हैं गुरु रतने सुवरधाम दिधोरी में यहां अस्फटिक स्यूलिंग मिलता है और दिधोरी इसलिए भी महत्पूर्ण है क्योंकि जो सारे स्वरूपानंद सुरसती हैं इनकी भी जनमस्थली दिधोरी है तो इनके माता की जनमस्थली है कातल कातल बोड़ी और इनकी जनमस्थली है दिधोरी और यहां पर क्या है असफटिक पाया जाता है तो यह आपको पता होना चाहिए इसके बाद सबसे महत्त पूर्ण एक परकार से देखा जाएं तो राश्टिय महत्त की यह कोई चीज जिले में है सियोनी जिले में तो है पेंच राश्टिय उद्यान यह राश्टिय महत्त का है और किस जिले में आता है सियोनी जिले में आता है पेंच राश्टी उद्यान से बहुत सारे प्रशन आपकी परिक्षा में बन सकते हैं और देखे भी जाते हैं जैसे कि पेंच जो राश्टी उद्यान है इसके मद से बहती है पेंच नदी और पेंच नदी के कारण ही इसका नाम पेंच राश् उध्यान का आप नाम बदल दिया गया है और इसका नाम हो गया है इंद्रा प्रियähr सनी राष्ट्य उध्यान अब इसका नया नाम है. दूसरी बात एक नाम आपने सुना होगा. नाम है रूडियाड किपलिंग रूडैर्ड किपलिंग की जनम अस्थली बोला जाता है इसको रूडैर्ड किपलिंग के कौन है इनको नोबल पुरुसकार भी मिल चुका है क्योंकि भारत लटने पर 6 बरसों से अधिक समय अपना इन्होंने यहां पे बयतीत किया था और यहाँ पे इस region को मोंगली लेंड के नाम से भी जाना जाता है मोंगली लेंड के नाम से भी पेंच राश्टी उद्यान का जो ये region है जो ये छेत्र है उसको जाना जाता है इसके बाद आपको ये भी पता होगा कि पेंच राश्टी उद्यान जो है वो भारत के प्रोजक्ट टाइगर के अंतरगत आता है मतलब पेंच टाइगर रिजर्व भी है तो पेंच जो है ये टाइगर रिजर्व भी है ये भी आपको पता होना चाहिए दूसरी बात यहां कि जो नदी है बेन गंगा बेन गंगा जो नदी है उसका उदगम अस्थान जो है वो सिवनी जिली में पढ़ता है कहां पर पढ़ता है ये पढ़ता है मुंडारा अस्थान है मुंडारा जिसको बोलते हैं रजोला ताल जो है मुंडारा में वहां से बेन गंगा नदी का उदगम हुआ है ये आपको पत रही है तो संजे सरो और परियोजना कहां पर बनी है अपर बेन गंगा पर बनी है ये भी आपको पता होना चाहिए फिर आगे क्या देखना है हमें कि भारतिय कि राश्टी अंदोलन हुआ था आप सब जानते ह bisher शबने पढ़ा होगा मॉडर्न हीस्टरी तो नमक सत्य अग्रा भी हुआ था और नमक सत्य अग्रा जब हुआ था यहां पर यह जो है खवाशा और कंदि Aleia यहां के क्या है मूशा लोहायर मूसा लोहार और उनके अनेक साथी तो एक नाम आपको पता होना चाहिए कि नमक सत्यागरा में मूसा लोहार ने भी योगदान दिया तो इन्होंने क्या किया था 1931 में अंग्रेजी सासन के खलाप इन्होंने बन में घास काटकर जंगल सत्यागरा की शुरुआत की थिया अंग्रेजी सासन के ब्रिद्ध इन्होंने जंगल सत्यागरा की शुरुआत की थी मूसा लोहार ने तो ये आपको पता होना चाहिए कहां पे शुरू हुआ था ये ये भी यहीं पे शुरू हुआ था तेंच राच्टियो द्यान के अंतर्गत अब इसमें क्या चीजिए और जानना है इस शेत्र से समंधित इस जिले से समंधित कुछ और फैक्ट है जो आपको पता होना चाहिए जैसे कि एक है बंगोल ऑटोगीक विकास के अंधर तो बहुल और दोगिक विकास केंद्र जो है वो सियोनी जिले के अंतरगत आता है दूसरी बात सबसे महत्पूर देखा जाये तो भीमगड़ भीमगड़ बाद भी सब सुना होगा भीमगड़ बाद जो है क्या है मिट्टी का बाद है और भीमगड़ जो बाद है यह प्रदेश का पहला मिट्टी निर्मित बाद है और प्रदेश का पहला मिट्टी निर्मित बाद होने के साथ साथ यहां एसिया का सबसे बड़ा मिट्टी बाद है यह भी आपक कैसी है तो इसकी आकृति समुद्री घोड़े जैसी है इसकी चर्चा भी होती रही है सरकारी छेत्र का सबसे बड़ा कारखाना भी यही पेश्टित है और एक चीज और जानिएगा क्या अमोदागड़ और सोनारानी यह दो महल हैं अमोदागड़ और सोना रानी यह दूनों कहां पर इस्तित हैं आपके स्यूनी जिले के अंतरगत इस्तित हैं लास्ट में सबसे महत्पूण यह देखा जाए बाध के बाद भीम बाध भीमगड़ बाध के बाद यह सबसे कुछ महत्पूण है तो काली मूच चावल य यह लखना दौन यह अस्थान है यहां पर पाया जाता है यहां पर उत्पादन होता है और जो काली मूच चावल है चावल का नाम जुड़ने से ही महत्पूण हो गया क्यों क्योंकि इस बर्स जो 2019 में और 2020 को मिला कर दो चावल को जी आई टैग दिया गया है पहला चावल जिसको जी आई टैग मिला 2020 में उसका नाम है चक हाव काला चावल मर्डिपूर का है दूसरा था कतरनी चावल यह मुंगेर बिहार का है इसको भी जी आई टैग मिला है तो चावल नाम जुड़ने से ही महत्पूण हो जाता है क्योंकि बहुत सारे चावलों को जी आई जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए समगर रूफ से आप तक पहुंचाने का आपको बताने का प्रयास किया है यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट अवस्करें धन्यवाद